YouTube एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहां आप कोई भी वीडियो कहीं भी सर्च कर सकते हैं, लेकिन दिक्कत ये आती है कि आप सही कंटेंट चुने कैसे और किस तरह एग्जैक्टली सर्च करें। आप जब कुछ चीज सर्च करते हैं तो आपके सामने वीडियो के तौर पे लाखों ऑप्शंस खुल के चले आते हैं। अब आप सब वीडियो खोल के तो देखेंगे नहीं, क्योंकि भाई डेटा भी तो मैटर करता है ना। इसलिए मैं आपके लिए कुछ टिप्स लेके आया हूं जिसके थ्रू आप एग्जैक्टली वही कंटेंट देख पाएंगे जैसा आप चाहते हैं। इस वीडियो के अंत तक देखें, तभी आप एग्जैक्टली ये जान पाएंगे कि YouTube actually search करता कैसे है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। नहीं दबाया ना तो भाई दबा दो, तभी तो नई वीडियो मिलेगी। Hey guys, this is Tushar Bisht and you are on my YouTube channel Tricks नहीं tips. तो पहली टिप है use filters in your search. अगर आप अपनी सर्च में फिल्टर्स यूज करेंगे तो आप अपनी स्पेसिफिकेशंस और अपना कंटेंट खुद डिसाइड करते हैं। आइए चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि ये कैसे करते हैं। तो बेसिकली आपको करना क्या है, अपना YouTube app खोलना है मोबाइल पे या कंप्यूटर पे, जिस पे भी आप ऑपरेट करते हैं। अब मुझे चाहिए कि मैं coronavirus पे न्यूज़ सर्च करूं, तो मैंने coronavirus डाला अपने सर्च बटन में YouTube के, और अब मैं दिखाता हूं आपको कि किस तरह की सर्चेज आती हैं। तो मैंने ये सर्च किया। अब आप सर्चेज देखिए, ये वॉचिंग आ रहा है, watching 1 day 3 day, views देखिए 91K, 60K, 115K, 167। अब यही आप ऑर्डर में प्लेस कर सकते हैं, मतलब आप फिल्टर यूज करके जो एकदम राइट साइड में कॉर्नर पे रेलिवेंस में मैंने व्यू काउंट डाला है, टाइप में मैंने वीडियो सेलेक्ट किया, अपलोड टाइम है, सपोज मुझे इस मंथ में जो भी वीडियो अपलोड हुई है वो चाहिए, और फीचर्स में मैंने HD choose किया, और बहुत सारे फीचर्स में से 360 हो गया, परचेज हो गया, 3D हो गया, लेकिन मैं अभी HD ही अप्लाई करके देखता हूँ और सर्च दिखाता हूँ। देखिए सर्च देखिए आप, 8 million, 8 million, 3 weeks, 2 weeks, 3.1 million 2 weeks, 2.7 million 4 weeks, 1 week. तो ये सारे एक मंथ के अंदर रिजल्ट हैं और व्यू काउंट के हिसाब से सबसे ज्यादा काउंट है इसमें। अब ये वीडियो आप देखिए।
Welcome to the show, which is still taking place in this blank void. TV.
तो बेसिकली मैं आपको दिखाना चाहता था कि ये HD quality की है और सबसे ज्यादा व्यूज हैं इसमें। तो इस तरह आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। सपोज मुझे किंग मार्टिन लूथर के बारे में सर्च करना है, तो उनकी स्पीच कोई सर्च करनी है, तो मैं आपको अब सब टाइटल का यूज दिखाता हूं। तो King Martin Luther speech, spelling mistake हो गई, कोई बात नहीं।
अब देखिए मैं आपको रेलिवेंस में मैंने व्यू काउंट फिर से चूज़ किया, टाइप में मैंने वीडियो चूज़ किया और अपलोड टाइम में मैंने एनी टाइम रखा है क्योंकि किंग मार्टिन लूथर की पहले की स्पीच होगी। HD और सब टाइटल फीचर्स में चूज़ किया। अब मैं इसको अप्लाई करके देखता हूँ कि कैसे रिजल्ट आते हैं। तो ये देखिए किंग मार्टिन लूथर की स्पीच आ गई और मैं इसको अब ओपन करता हूँ।
Signed the Emancipation Proclamation. This momentous decree came.
तो बेसिकली मैं आपको ये दिखाना चाहता था कि इसके नीचे सबटाइटल्स थे, उसी वीडियो में सबटाइटल्स होंगे जिसमें जो वीडियो अपलोड करने वाला है वो उसने अपलोड किया होगा। तो टिप नंबर 2 है use Boolean operators. Boolean operators का मतलब आप अपनी सर्च में प्लस माइनस यूज कर सकते हैं। अगर आप अपनी YouTube search में प्लस माइनस यूज करते हैं तो आप अपनी स्पेसिफिकेशन डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या चीज ऐड करनी है और क्या चीज सब्ट्रैक्ट करनी है। मतलब अगर आप कोई भी चीज सर्च करते हैं उसके आगे प्लस लगाते हैं, मतलब ये चीज आपको अपनी सर्च में चाहिए। और अगर आप माइनस साइन यूज करते हैं तो आप ये दिखाते हैं कि आप अपनी YouTube search से उसको हटाना चाहते हैं। आइए ये कैसे होता है मैं आपको दिखाता हूं। तो आपको अपना फिर से YouTube app खोलना है और सपोज हमें डोनाल्ड के बारे में सर्च करना है, तो अगर हमने DONALD डाला, डोनाल्ड के बारे में डाला, तो अब देखिए सर्च रिजल्ट क्या आता है। देखिए आप सर्च रिजल्ट, सारा जो सर्च रिजल्ट है वो डोनाल्ड ट्रम्प के पोस्ट से भरा हुआ है, मतलब जो भी आया है वो डोनाल्ड के पोस्ट से भरा हुआ है सर्च रिजल्ट। सपोज हमें डोनाल्ड ट्रम्प के बारे में देखना ही नहीं है तो हमने डोनाल्ड में से ट्रम्प को माइनस कर दिया और अब देखिए आप सर्च रिजल्ट, तो डोनाल्ड में से हमने ट्रम्प को माइनस किया और आप अब देखेंगे सर्च रिजल्ट तो एक भी डोनाल्ड ट्रम्प का रिजल्ट नहीं आएगा क्योंकि हमने डोनाल्ड में से ट्रम्प को माइनस कर दिया तो एक भी रिजल्ट डोनाल्ड ट्रम्प का नहीं आएगा, उससे बाकी जुड़े चीज़ों का आएगा। अब सपोज हमें डक का भी नहीं चाहिए, मतलब डोनाल्ड डक का भी ऑप्शन या रिजल्ट नहीं चाहिए, तो हमने डक भी माइनस कर दिया और अब आप सर्च रिजल्ट देखिए एक भी डक का, डोनाल्ड डक का कोई भी रिजल्ट नहीं आया है। तो ऐसे ही आप अपने कोई भी सर्च रिजल्ट से प्लस माइनस कोई भी कीवर्ड कर सकते हैं। चलिए एक और फीचर दिखाता हूँ। सपोज हमें मेसी के बारे में सर्च करना है तो हमने मेसी अपने सर्च रिजल्ट में डाला, तो हमने मेसी टाइप किया MESSI, और सपोज हमें जनवरी की वीडियो चाहिए तो हमने जनवरी टाइप किया, और साथ ही साथ हमें HD quality की वीडियो चाहिए तो हमने HD quality डाला।
और साथ ही साथ हमें वो शॉर्ट वीडियो चाहिए। तो बेसिकली ये एक फिल्टर अगर आप ना यूज़ कर पाए तो ये यूज़ कर सकते हैं। तो आप सारी वीडियो देखिए, सारी जो है वो शॉर्ट वीडियो है और जनवरी की है सारी वीडियो। शॉर्ट वीडियो मतलब 4 मिनट तक की ही वीडियो आपको इसमें मिलेगी और सारी जनवरी की ही होगी। तो अगर आप फिल्टर यूज़ नहीं करना चाहते तो इस तरह कॉमा लगा के अपने सर्च को और बेहतर बना सकते हैं ताकि आप वही रिजल्ट पाएं जैसा आप चाहते हैं।
आपने कभी गौर किया है कि आप YouTube पे कोई सॉन्ग या वीडियो प्ले करते हैं और जैसे ही उस विंडो से बाहर आते हैं तो आपका सॉन्ग बंद हो जाता है, क्योंकि वो सॉन्ग या वीडियो सिर्फ YouTube के ऐप ओपन होने तक ही प्ले होती है। जैसे ही आप उसको शट करेंगे या उससे बाहर आएंगे या अपनी होम स्क्रीन पर आएंगे तो वो वीडियो बंद हो जाएगी या वो सॉन्ग बंद हो जाएगा। इसका भी इलाज मेरे पास है। इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे जिसके थ्रू आप वीडियो बंद होने पर भी, मतलब अपने जो स्क्रीन है उससे बाहर आने पर भी वो सॉन्ग आपका प्ले होता रहेगा। ये कैसे होगा, आइए मैं दिखाता हूं आपको।
तो बेसिकली आपको यहाँ पे क्या करना है, अपने YouTube app पे नहीं जाना है इस बार, इस बार आपको जाना है Google Chrome पे। जी हाँ, Google Chrome पे आपको जाना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है youtube.com। जैसे ही आपने youtube.com type किया, तुरंत आपको क्या करना है, 3 डॉट्स किनारे राइट हैंड साइड पर दिख रहे होंगे, वहां जाके अपनी डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लेना है। तो मेरी डेस्कटॉप साइट तो ऑन है। इसके बाद सपोज हमें सर्च करना है सॉन्ग गेंदा फूल, तो गेंदा फूल हमने सॉन्ग को सर्च किया। उसके बाद जो सर्च रिजल्ट दिखाएगा उसमें से हम लोग गेंदा फूल सॉन्ग को सिलेक्ट करेंगे और उसको प्ले करते हैं। देखिए क्या होता है। तो हमने गेंदा फूल सॉन्ग प्ले किया और देखिए तो सॉन्ग तो प्ले हो रहा है। अब अगर हम स्क्रीन से अगर यहीं पे हम तुरंत बाहर आते हैं तो देखिए क्या होगा, सॉन्ग बंद हो गया, लेकिन अभी भी सॉन्ग चलेगा। तुरंत ये खोल दीजिए। क्या ये YouTube में आपको फीचर मिलता है? जी नहीं। तो इस तरह आप कोई भी सॉन्ग जो YouTube पे है उसको भी आप अपने बैकग्राउंड पे चला सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप Spotify पे ही चलाएं।
टिप नंबर 4 ये सारे स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आप कोई चीज YouTube पे सर्च करते हैं, सपोज आप EOQ search कर रहे हैं, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, इसके बारे में आपको पता लगाना है, या स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट के बारे में सर्च करते हैं, तो आप ये देखते हैं कि लाखों जो टीचर्स हैं या कोई कोचिंग के इंस्टीट्यूट के टीचर्स हैं वो उसके बारे में आपको बता रहे हैं। लेकिन कभी-कभी होता है कि आप उससे एग्जैक्टली समझ नहीं पाते हैं क्योंकि वो direct face to face contact तो है नहीं। इसलिए आप एक वर्ड अपनी YouTube search में डालिए जिसके थ्रू आप गारंटी के साथ कह सकता हूं मैं कि उस मैटर को या उस सब्जेक्ट को अच्छे से समझ पाएंगे। तो वो वर्ड है Use animations in your search. अगर आप एनिमेशन किसी भी YouTube search video में डालते हैं तो आप उस कंटेंट को और अच्छे से समझ पाएंगे। पिछली वाली वीडियो में भी मैंने बताया था, अगर आप वर्ड एनिमेशन यूज करते हैं या एनिमेशन के थ्रू कोई भी चीज देखते हैं तो आपके दिमाग में वो चीज अच्छे से बैठ जाती है। तो ये टिप है स्टूडेंट्स के लिए कि आप अपने सर्च में कोई भी चीज, चाहे वो स्टडीज से रिलेटेड हो या कोई भी चीज आपको जाननी हो, चाहे वो जनरल नॉलेज से रिलेटेड हो, हिस्ट्री से रिलेटेड हो, कोई भी चीज अगर आप एनिमेशन के थ्रू देखते हैं तो आप उसको बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे। जनरली आप अगर कोई YouTube video अपने दोस्त को भेजना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है आप उसको YouTube video का लिंक शेयर कर देते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप हो, चाहे वो Facebook हो, चाहे वो Instagram। लेकिन अगर आपको कोई पर्टिकुलर चीज उस वीडियो में दिखानी है, वो आप अपने दोस्त को कैसे भेजेंगे, मतलब उसी टाइम फ्रेम का YouTube video कैसे भेजेंगे, ये दिक्कत मैं आपकी दूर करता हूं। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि आप उस पर्टिकुलर फ्रेम का टाइम उस दोस्त को कैसे भेज सकते हैं।
उसके लिए मैं अपना लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ और सपोज़ मुझे घुंघरू टूट गए सॉन्ग का एक पर्टिकुलर स्टेप, जो मेन हुक स्टेप है, वो मेरे दोस्त को भेजना है कि वो कैसे किया जाता है। तो मैंने पहले घुंघरू टूट गए सॉन्ग को सर्च किया। अब देखिए मैं क्या करता हूँ। तो घुंघरू टूट गए सॉन्ग को मैंने सर्च किया और मैंने एंटर किया, तो ये पहला सॉन्ग ये है। अब इसको देखिए, यहाँ पे मुझे जो पर्टिकुलर स्टेप है उस पर मैं जाता हूँ, जो मेन स्टेप है इसका जो ऋतिक रोशन करता है, वहाँ पे मैं जाता हूँ और उस वही स्टेप वहाँ से मुझे वीडियो चालू करके अपने दोस्त को भेजना है। तो वो हुक स्टेप बस आने ही वाला है। तो सपोज ये है हुक स्टेप, तो मैं गया यहाँ पे, उसके बाद शेयर ऑप्शन पे, शेयर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा किनारे पे शेयर, तो इस पे मैंने क्लिक किया और अब यहाँ पे आपने लिंक ये देखिए नीचे जनरेट हुई और यहाँ पे स्टार्ट टाइम, स्टार्ट एट लिखा है, स्टार्ट एट, और ये लिखा है 1 मिनट 1 सेकेंड। तो यहाँ से आपको भेजना है। तो अगर आपका दोस्त इस लिंक पे क्लिक करता है तो पूरी वीडियो शुरू से स्टार्ट नहीं होगी, सीधे ये वीडियो 1 मिनट 1 सेकेंड से ही स्टार्ट होगी। तो ये कॉपी करके आप चाहे व्हाट्सएप, चाहे Facebook, चाहे Instagram, कहीं पे भी भेज सकते हैं। और जैसे ही आपका दोस्त इस पे क्लिक करेगा तो सीधे 1 मिनट 1 सेकेंड से स्टार्ट होगी इस हुक स्टेप से। आपको यकीन नहीं होगा, चलिए मैं करके दिखाता हूं। तो मैंने ये लिंक यहाँ पे कॉपी कर दी है और अब मैं इसको पोस्ट करता हूँ। तो मैंने पोस्ट किया और ये पोस्ट हो गई मेरी लिंक। अगर मैं इस पे क्लिक करता हूं तो देखिए कहाँ से वीडियो स्टार्ट होती है। देखिए मैंने क्लिक किया और अब देखिए वीडियो कहाँ से स्टार्ट होगी, सीधे वही हुक स्टेप से स्टार्ट होगी। आप खुद ही देखिएगा। देखिए 1 मिनट 1 सेकेंड से, और जब अगर मैंने ये वीडियो चालू की तो सीधे उस हुक स्टेप से ही वीडियो स्टार्ट हुई। तो इससे आप कितना टाइम बचा सकते हैं, ना ही पूरी वीडियो देखने का झंझट, सीधे वही टाइम जो स्टेप आपको दिखाना है तो वही कर सकते हैं ये लिंक से।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके कुछ और सुझाव हैं या आपको और कुछ जानना है या इस वीडियो के बारे में व्यूज रखने हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। तब तक this is Tushar Bisht signing off.